Hello everyone, welcome you all at Lokesh sir unlimited study zone. Vector यानी कि सदिश की क्लासेस चल रही हैं क्लास ट्वेल्थ के लिए, क्लास ट्वेल्थ मैथ्स के लिए हम vector यहाँ पे lecture number I think three या फोर जो भी है, हम्म, तो vector फॉर क्लास ट्वेल्थ। तो बच्चों आज का हमारा टॉपिक है, सबसे पहले आज मैं टॉपिक आपको पढ़ाऊंगा TRIPLE PRODUCT। देखिए इसके पहले आपने डबल प्रोडक्ट पढ़ लिया था। डबल प्रोडक्ट क्या हुआ करता था, A dot B and A cross B, और ए डॉट बी मैंने आपको पूरा पढ़ाया। A dot B equal to हुआ करता था mod A mod B cos theta, okay, mod of A mod of B cos theta. इसको हम बोलते थे क्या, अदिश गुणन, बिंदु गुणन कहते थे या अदिश गुणन कहते थे। And A cross B equals to mod of A mod of B sine theta और साथ ही साथ एन कैप आता था। तो ये थे आपके बिंदु गुणन और सदिश गुणन की परिभाषा। अब हमें क्या पढ़ना है, अब हम आपको पढ़ा रहे हैं तीन सदिशों का गुणन। तो तीन सदिशों का गुणन जो कहलाता है उसको हम बोलते हैं त्रिक गुणन। त्रिक गुणन, त्रिक गुणन यानी TRIPLE PRODUCT। इंग्लिश में इसका नाम सिंपल है, हिंदी में कठिन है। इसे बोलते हैं TRIPLE PRODUCT। ओके, इसे क्या बोला जाता है, इसे बोलते हैं हम TRIPLE PRODUCT। तो देखिए त्रिक गुणन यानी कि TRIPLE PRODUCT का मतलब क्या होता है। अगर आप तीन सदिश आपके पास में हैं, vector ए, vector बी और vector सी, और आप इन तीन सदिशों का गुणा करते हैं आपस में तो त्रिक गुणन कहलाता है। अब त्रिक गुणन में भी दो प्रकार के <clears throat> त्रिक गुणन हैं, एक है अदिश त्रिक गुणन, एक है अदिश त्रिक गुणन और एक है सदिश त्रिक गुणन। ओके, एक है अदिश त्रिगुणन और एक है सदिश त्रिगुणन। अदिश त्रिगुणन को बोलते हैं scalar TRIPLE PRODUCT, scalar triple product इसे बोलते हैं स्केलर TRIPLE PRODUCT इंग्लिश में, और इसे कहते हैं vector TRIPLE PRODUCT, इसे कहते हैं vector TRIPLE PRODUCT product. Okay okay, तो हम त्रिगुणन पढ़ रहे थे और त्रिगुणन में हम बात करी हमने कि दो प्रकार के त्रिगुणन होते हैं, एक होता है अदिश त्रिगुणन और सदिश त्रिगुणन। अदिश त्रिगुणन को हम बोलते हैं स्केलर TRIPLE PRODUCT, केवल TRIPLE PRODUCT है। ओके, और तीन सदिशों का गुणन मतलब कि त्रिगुणन। तो तीन सदिश हमारे पास हैं ए, बी और सी। ओके, अब अदिश त्रिगुणन का मतलब होता है भाई क्या, अदिश त्रिगुणन का मतलब हुआ करता है कि ऐसा गुणा करो तीन सदिशों का कि आपके पास जो रिजल्ट आए वो क्या आए, एक अदिश राशि आए। तो ऐसा गुणन कहलाता है अदिश त्रिगुणन। और अदिश त्रिगुणन का सिंबल होता है box A B C, comma नहीं लगाना है, यदि कॉमा लगा दे तो भी कोई गलती नहीं है क्वेश्चन वाला, बट आपको कॉमा नहीं लगाना है, बॉक्स ए बी सी। ये अदिश त्रिगुणन का मीनिंग हुआ करता है बॉक्स ए बी सी। अगर आप कहेंगे सर बॉक्स ए बी सी का मीनिंग क्या है, इसको ओपन करके दिखाइए, तो box A B C is equal to होता है बच्चों A dot B cross C. जी हाँ, <clears throat> A dot B cross C, या यही होता है B dot C cross A. Okay, एक मिनट एक मिनट एक मिनट, हाँ ठीक है, बिल्कुल सही है। और यही हुआ करता है C dot A cross B. मतलब आपको अपना चक्रीय क्रम नहीं बिगाड़ना है, ए के बाद बी, बी के बाद सी। अगर आप किसी भी तरीके का अगर आप प्रोडक्ट निकाल रहे हो तो आपका आंसर सेम आएगा। मतलब आप ये कह सकते हो कि ए बी सी का box equal to B C A का box equal to C A B का बॉक्स, सी ए बी का बॉक्स। अगर आप इनका चक्रीय इनका चक्रीय क्रम नहीं तोड़ोगे तो इन तीनों के गुणन की वैल्यू क्या आएगी, समान आएगी, और ये एक अदिश राशि आएगी। क्यों आएगी अदिश राशि, ये समझ लो। जैसे आपके पास मैंने आपको सिखाया कि box A B C equal to होता है A dot B cross C. Okay, <clears throat> तो देखो भाई ये क्रॉस गुणन है, तो क्रॉस गुणन से ये क्या देगा आपको, ये सदिश देगा, और ये भी क्या बैठा है, सदिश ही बैठा है ए। और आपको पता है कि सदिश और सदिश का बिंदु गुणन क्या जन्म देता है, अदिश देता है। तो इस तरीके से ये कहलाता है अदिश प्रोडक्ट, अदिश त्रिक गुणन, है ना, अदिश त्रिक गुणन कहलाता है। बस परिभाषा याद रखिए, मेन परिभाषा आपकी यही है। कौन सी वाली जो मैंने ऊपर लिखवा दी, एक बार फिर से बता देता हूं कि अदिश त्रिक गुणन तीन सदिशों का A B C equal to A dot B cross C.
B cross
बस आपको ये याद है तो आप क्वेश्चन उड़ा ले जाएंगे, नहीं तो दिक्कत बनेगी। ओके, ये हो गया अदिश त्रिक गुणन। अब इसका ज्यामितीय मीनिंग समझो बच्चों, इसका ज्यामितीय अर्थ। तो अदिश त्रिक गुणन का ज्यामितीय अर्थ ये है कि मान लीजिए आपके पास कोई पैरेललोपिप्ड है, पैरेललोपिप्ड को घनाभ बोलना चाहिए, है ना, एक तरीके का घनाभ होता है पैरेललोपिप्ड। मतलब देखो घनाभ, घन और घनाभ आपने सुना होगा। घनाभ में क्या हुआ करता है कि ये जो फेसेस होती हैं ये आयताकार होती हैं, बस ये देखो ये आयताकार होती हैं। हाँ, घनाभ नहीं बोलेंगे इसको, षटफलक बोलेंगे। हाँ, षटफलक। अब देखो दूसरा जो अपने पास में ये होता है पैरेललोपिप्ड हुआ करता है, इसकी जो फेसेस हुआ करती हैं वो आयताकार नहीं होती हैं, बशर्त इसकी फेस जो होती हैं वो समांतर चतुर्भुज की फेसेस हुआ करती हैं, कुछ इस तरीके से। ओके, इसकी फेसेस जो होती हैं समांतर चतुर्भुज की। तो मैं यहाँ पर बनाने की कोशिश कर रहा हूँ, आपको क्लियर हो जाएगा। इसको इससे मिला दीजिए, इसको इससे मिला दीजिए, इसको इससे मिला दीजिए, इसको इससे मिला दीजिए। देखिए आपको समझ में आ रहा होगा कि ऊपर की जो तल है, घनाभ में ऊपर के तल कैसे होते थे, आयताकार।
और यहाँ पर तल कैसे हैं? समांतर चतुर्भुज। तो भैया इसको बोलते हैं षटफलक। क्या बोलते हैं? षटफलक बोलते हैं इसको, समांतर षटफलक बोलते हैं, है ना। समांतर है इसकी भुजाएँ, इसलिए समांतर षटफलक बोलते हैं, आयताकार नहीं है। तो यह समझो ये भुजा क्या है? सदिश ए है, ये भुजा क्या है? सदिश बी है, और ये भुजा है सदिश सी है। तो बच्चों इसका आयतन निकालने का तरीका होता है स्केलर TRIPLE Product. तो आपसे कोई क्वेश्चन में दे देगा ये तीन भुजाएँ ए बी सी और बोलेगा इसका आयतन निकालो, तो याद कर लीजिए जो आयतन होता है इसका होता है box A B C. Okay, box A B C. अब आप कहोगे सर इसको हल कैसे करेंगे, तो बहुत ही सिंपल है हल करना। आइए देखिए, अगर आपके पास तीन सदिश है, पहला सदिश आपके पास ए, ए सदिश कैसा दिया होगा, ये जो सदिश है ऐसे दो ना जनरली जो सदिश हुआ करते हैं A X I cap plus A Y J cap plus A Z K cap, क्योंकि भैया किसी सदिश में तीन ही तो घटक होते हैं, एक्स वाई जेड, तो A X I cap A Y J cap A Z K cap ही पहला सदिश है। दूसरा सदिश आपको जो दे रखा वो कितना है, B X I cap plus B Y J cap plus B Z K cap, ये तीस दूसरा सदिश है। और तीसरा सदिश सी बराबर दे रखा है C X I cap plus C Y J cap plus C Z K cap, ये तीन सदिश आपको दे रखे हैं। तो इसका जो समान षटफलक का आयतन निकलेगा V is equal to box A B C. अब मैं आपको बॉक्स ए बी सी को खोलना सिखा दूँ, है ना, कैसे खुलता है, सीधे फॉर्मूला याद कर लो, है ना। सारणिक ए एक्स यानी determinant A X A Y A Z B X B Y B Z और C X C Y C Z. तो ये है षटफलक का आयतन। ये क्या है षटफलक का आयतन? A X A Y A Z B X B Y B Z और C X C Y C Z. ये आपका षटफलक का आयतन है। बच्चों एक बात मैं आपको बता दूं, देखो तुम इस चीज़ को महसूस करो कि अगर यहाँ पे षटफलक में अगर एक आपके पास सदिश ए है और एक सदिश बी है जो कि एक तल में जा रहा है, परंतु जो सदिश सी है वो दूसरे तल में है, ऊपर की ओर है। देखो ये तो दोनों एक ही तल में है, जमीन पे बैठे हुए हैं दोनों। टंकी है ना, टंकी, टंकी की ये नीचे वाली साइड से टंकी का तल है, मगर ये ऊपर जा रहा है। अगर आप इसको छोटा करते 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 इसके ऊपर पहले इधर ले आए, फिर इधर ले आए, फिर इधर, इसी के ऊपर लिटा दोगे तो टंकी तो प्लेट बन जाएगी चिपट करके। टंकी क्या बन जाएगी? प्लेट बन जाएगी। जैसे ये था, इस चीज़ को आप नीचे लाते गए, लाते गए, लाते गए, लाते गए और एक समय यहाँ पर ले आ गए, तो ये क्या हो गई, ये एक ही समतल में आ गई और एक ही समतल में आने पर आयतन कितना हो जाएगा, शून्य हो जाएगा। मतलब यदि तीन सदिश समतलीय होंगे तो बन गई भैया प्रॉपर्टी समतलीय सदिश की, कि अगर तीन सदिश समतलीय होंगे तो उनका आयतन कितना होगा, जीरो, और आयतन जीरो मतलब कि A B C equal to कितना, जीरो। ये बहुत इंपॉर्टेंट है, इससे क्वेश्चन कॉम्पिटिटिव एग्जाम में पक्का आता है। अगर तीन सदिश समतलीय हैं तो A B C equal to zero, और यदि देखा जाए फॉर्मूले में तो A X A Y A Z B X B Y B Z और C X C Y C Z, इसका मान कितना होगा? अरे मैट्रिक्स मत लगाओ भाई, डिटर्मिनेंट चल रहा है, है ना, ये तो ये कोने खुले रखना भाई साहब, इक्वल टू कितना? ज़ीरो। तो A X A Y A Z B X B Y G B Z और C X C Y G B C Z का मान कितना हो जाएगा? ज़ीरो हो जाएगा। यस, थोड़ा सा लैग आया है, एक बार फिर से मैं बता देता हूँ। देखिए अगर तीन सदिश समतलीय हैं तो, अगर तीन सदिश आपके पास में समतलीय हैं तो <clears throat> हाँ समतलीय हैं तो इनका जो बॉक्स प्रोडक्ट होगा, ये जो बॉक्स होगा स्केलर, स्केलर TRIPLE Product अदिश त्रिक गुणन जिसको बोलते हैं, वो किसके इक्वल होगा? ज़ीरो के इक्वल होगा। और ज़ीरो के इक्वल होने के लिए जो कंडीशन बनेगी सारणिक के रूप में, वो बनेगी A X A Y A Z B X B Y B Z और C X C Y C Z, इनका मान किसके इक्वल होगा? शून्य के इक्वल होगा। ओके, क्लियर है श्री? हाँ, तो ये समतलीय सदिश का भी कंसेप्ट पूरा हो गया यहाँ पे। अब इसके बाद हमारा अगला टॉपिक आता है जिसका नाम है सदिश त्रिक गुणन। अदिश त्रिक गुणन आप लोगों ने देख लिया। अब इसके बाद हम लोग देखेंगे सदिश त्रिगुणन। अदिश त्रिगुणन में तीन सदिश राशियों को इस प्रकार गुणा करते हो आपकी जो गुणन आपको प्राप्त होगा वो कैसा प्राप्त होगा? वो एक अदिश राशि प्राप्त होगी। और सदिश त्रिगुणन में आप ऐसा गुणा करोगे कि तीन राशियों का गुणन जो आपको मिलेगा, ए बी और सी का जो आपको गुणन मिलेगा वो कैसा मिलेगा? वो आपको सदिश मिलेगा। पिछले बार अदिश मिल रहा था, इस बार सदिश मिलेगा, इसलिए इसके गुणन को हम बोलते हैं सदिश त्रिगुणन। आइए कैसे डिनोट करते हैं इसको? उसको बॉक्स से डिनोट करते थे, इसको इस तरीके से डिनोट करते हैं। ए क्रॉस, ये वाला क्रॉस नहीं लगता, ये तो उसमें हो गया रिलेशन फंक्शन में। A cross B cross C और ये वाले को ब्रैकेट में कर दो, ये होता है A cross B cross C. इसको आपने ब्रैकेट में कर दिया। अब इसकी परिभाषा देखो, इसमें आपको मेहनत करनी पड़ेगी, इसके लिए कोई शॉर्टकट, कोई आपको डिटर्मिनेंट वगैरह कुछ नहीं करना है, इसके लिए मेहनत करनी पड़ेगी। इसका रूल ये है कि पहले दूर वाले के साथ डॉट प्रोडक्ट करो, देखना ए डॉट सी करो और बी बाहर रखो, A dot C times B, A dot C times B, B में ना डॉट है ना क्रॉस है, याद रखो। ए का सी के साथ डॉट टाइम्स बी और बीच में माइनस, फिर पहले ए का किसके साथ करा, सी के साथ करा तो बी को बाहर रख दिया, फिर ए का बी के साथ करो पास वाले के साथ तो ए डॉट बी और टाइम्स सी। तो ये है इसकी परिभाषा सदिश गुणन की, सदिश त्रिगुणन की। एक बार फिर बता देता हूं मैं आपको, अगर आपके पास कोई सदिश तीन है P Q R, P Q R है और इनका आपको सदिश त्रिगुणन करने को बोला गया है, तो पी सदिश गुणे क्यू गुणे आर, कैसे लिखा जाएगा? सबसे पहले P, ओके, और P का किसके साथ? R के साथ, P dot R, और कौन बाहर होगा? Q बाहर होगा, और माइनस P dot Q, और कौन बाहर होगा? R बाहर होगा। बस इसके अलावा सदिश त्रिक गुणन में कुछ भी नहीं है, इतने से ही आपका पूरा का पूरा काम चल जाना है। तो <clears throat> ये कहलाएगा आपका सदिश त्रिक गुणन। ओके, तो बच्चों यहाँ पर हमारा दोनों प्रॉपर्टी पूरा हो गया है। सदिश त्रिक गुणन में हमने आपको अदिश त्रिक गुणन भी बता दिया, हमने आपको सदिश त्रिक गुणन भी बता दिया, और यहाँ पर हमारा ऑफिशियली देखा जाए तो vector की पूरी थ्योरी हमने क्लियर कर दी है। अब चलते हैं बुक की ओर, परीक्षा बोध हम लगा रहे थे और देखेंगे कौन-कौन से क्वेश्चंस आपसे नहीं बने हैं। जो क्वेश्चन आपसे पर्टिकुलरली नहीं बने हैं उनको हम यहाँ पे डिस्कस करेंगे। ओके, तो बताइए आप लोगों से कौन-कौन से क्वेश्चन नहीं बने हैं, क्योंकि परीक्षा बोध आपको करने का काम दिया गया था। और देख लेते हैं कुछ क्वेश्चन। चलिए आइए अभी यहाँ से स्टार्ट करते हैं। कुछ क्वेश्चन से पहले हम ही चला देते हैं, आप लोग देखिए। यस, टू मच। देखिए जैसे ये क्वेश्चन आपके सामने दिया गया क्वेश्चन नंबर 27, ए सदिश है, बी सदिश है और आपको बी क्रॉस टू ए का मान ज्ञात करना है। तो सबसे पहले बी क्रॉस टू ए मतलब बी के पॉइंट्स ऊपर आएँगे, तो बी क्या है, three I cap plus two K cap. तो इसके जो पॉइंट बनेंगे किस तरीके से बनेंगे, three I cap plus zero J cap plus two K cap. Okay, तो यहाँ पे three zero and two points बन चुके हैं, थ्री जीरो टू ऊपर आ गए हैं एंड एट सिक्स फोर नीचे आ जाएँगे। मतलब बी क्रॉस ए है तो आपको बी को ऊपर लेना पड़ेगा, इसके बाद मॉड फाइंड कर लीजिए। प्रक्षेप मैंने आपको बता दिया था, सदिश ए का बी पर प्रक्षेप का सीधा सूत्र ये हुआ करता है, इसको लगा करके आप आंसर निकाल लीजिए। डन। देन इसके बाद में देखिए, अब इसके बाद में फिर से क्या है, यहाँ पे ए क्रॉस बी आपको फाइंड करना है। <clears throat> ए क्रॉस बी आपको फाइंड करना है क्वेश्चन नंबर 29 में, तो कुछ दिक्कत होने वाली है ही नहीं भाई, ए क्रॉस बी तो अब बनने लगा। अब कह रहा है इस सदिश के अनुदिश आपको इकाई मात इकाई सदिश फाइंड करनी है। यस, ये आपको इकाई सदिश फाइंड करनी, तो आपको सबको पता है इकाई सदिश का फॉर्मूला क्या होता है, ए कैप इक्वल टू सदिश ए अपॉन मॉड ऑफ ए। तो इसको सॉल्व करके आंसर निकल जाएगा सदिश ए अपॉन मॉड ऑफ ए से। फिर से प्रक्षेप का प्रॉब्लम आ चुका है, देखिए एनसीईआरटी का क्वेश्चन है, इसका इस पर प्रक्षेप, तो ए का बी पर प्रक्षेप equal to A dot B upon mod of B का फॉर्मूला लगा के ए का बी पर प्रक्षेप फाइंड कर लेंगे। हाँ ये देखिए, ये अच्छा क्वेश्चन होता है, जैसे A plus B plus C equal to zero है तो आपको शो करना है A cross B equal to B cross C equal to C cross A. तो इसका एक विशेष मेथड हुआ करता है, उसको आप याद कर लीजिए। देखिए A plus B plus C equal to zero है, तो आपको करना क्या है, A plus B plus C equal to zero लिख लीजिए और इसमें एक बार ए क्रॉस का गुणा कर दो, एक बार बी क्रॉस का गुणा कर दो, आपका आंसर आ जाएगा। देखो मैं कर देता हूँ, आपके पास क्या है, A A plus B plus C zero है, तो A plus B plus C equal to आप जीरो लिख लो, कोई दिक्कत नहीं है, लिख लिया आपने A plus B plus C equal to zero. और आप क्या करिए, दोनों पक्षों में यहाँ पे ए क्रॉस का गुणा कर दीजिए। जैसे आप ए का क्रॉस प्रोडक्ट करेंगे, आपको पता है खुद का खुद के साथ क्रॉस प्रोडक्ट कितना होता है, जीरो। कितना होता है, जीरो। इस तोड़ना हो तो तोड़ लो, तो ये हो जाएगा A cross A plus A cross B plus A cross C equal to कितना होता है, जीरो। अब ये पार्ट तो आपका जीरो हो गया, मतलब A cross B plus A cross C equal to कितना, जीरो। यदि ए क्रॉस सी को आप उधर ले जाओगे तो A cross B equal to कितना हो जाएगा, minus of C minus of A cross C. और इसको हम पलट करके लिख सकते हैं, आपको पता है minus of A cross C किसके इक्वल होता है, सी क्रॉस ए के। तो A cross B equal to कितना हो गया, सी क्रॉस ए। इसको अपना एक मास्टर इक्वेशन ए नाम दे दो, ये आपके काम में आएगा आगे चल के। अब चलिए अगला इक्वेशन क्या है, अगला इक्वेशन आप फिर से बी का मल्टीप्लाई कर दो इस पूरे में से, है ना, बी का। तो क्या था अपने पास relation, A plus B plus C equal to zero था, तो बी का क्रॉस प्रोडक्ट करो <clears throat> तो इधर भी की कर दिया और इधर तो खैर जीरो आ ही जाएगा, बी क्रॉस जीरो। अच्छा एक चीज़ याद रखना, दो चीज़ होती है vector में, एक होता है प्री मल्टीप्लिकेशन, एक होता है पोस्ट मल्टीप्लिकेशन। बहुत याद रखना, स्केलर में तो फ़र्क नहीं पड़ता है मगर vector प्रोडक्ट में इसका फ़र्क पड़ता है। देखो ये आप प्री कर रहे हो, बी का क्या कर रहे हो, प्री कर रहे हो, मतलब पहले कर रहे हो, होता है ना प्री पेड पोस्ट पेड मोबाइल में, तो प्री मतलब पहले कर रहे हो, तो यहाँ भी बी को आपको पहले ही रखना पड़ेगा। फिलहाल यहाँ जीरो vector है तो फ़र्क नहीं पड़ा, बट यदि कोई और vector होता तो फ़र्क पड़ जाता। चलो तो खोल दो इसको, तो B cross A plus B cross B कितना हो जाएगा, जीरो, और B cross C equal to कितना हो गया, जीरो। तो बी क्रॉस सी को उधर ले जाओ, नहीं नहीं बी क्रॉस सी को यहीं रहने दो, B cross C equal to minus of B cross A और B cross A equal to ये बी क्रॉस सी था यहाँ पे, सॉरी सी को रोकना था, ए को तो उधर ले गए हम लोग। तो B cross C equal to minus of B cross A और minus of B cross A को पलट के मैं क्या लिख सकता हूँ, ए क्रॉस बी। तो देखिए रिजल्ट दे बी दे दीजिए। अब दोनों रिजल्ट को देखो, यहाँ पे A cross B B cross C के बराबर है और यहाँ पर A cross B C cross A के बराबर, मतलब तीनों आपस में क्या होंगे, बराबर होंगे।
बराबर।
तो A cross B equal to B cross C equal to C cross A, ये आपका रिजल्ट आ गया। चलिए अगला देखिए, अगला क्वेश्चन क्या है, कह रहा है कि दर्शाइए कि ये सदिश संरेखीय हैं। तो संरेखीय के लिए क्या हुआ करता है, आप मेरी वाली मेथड लगाओ, बेस्ट डायरेक्शन रेशियोज वाली, है ना, डायरेक्शन रेशियोज वाली मेथड लगाओ, वो बहुत अच्छी है, best. A one upon A two equal to B one upon B two equal to C one upon C two. तो अपने पास में देखिए तीन बिंदु हैं यहाँ पे, पहले मेरा मेथड आप देख लो, फिर उसके बाद इनके मेथड की बात करेंगे। चलिए तो यहाँ पर आपके पास में तीन बिंदु हैं ए बी सी, ये तीन बिंदु आपने बना लिए हैं। इन तीन बिंदु का नाम क्या है? ए और ये बी और ये सी। ओके, आप कोई भी दो vector जनरेट कर लो, एक जनरेट कर लो ए बी और एक जनरेट कर लो बी सी, जैसा कि बुक वाले ने जनरेट किया है। तो ए बी vector कितना आ गया, ये आ चुका है, और बी सी vector कितना आ चुका है, कहाँ है भाई, ये आ चुका है, देखो ध्यान से। अब ए बी और बी सी अगर ये तीनों समरेखी होंगे तो बेटा समरेखी होंगे तो पैरेलल तो होना ही पड़ेगा। तो चेक कर लो कि क्या पैरेलल है कि नहीं। पैरेलल की कंडीशन क्या होती है, A one upon A two equal to B one upon B two equal to C one upon C two. देखो इसका A one B one C one कितना है, इसका जो A one B one C one बन रहा है वो है थ्री माइनस वन और माइनस टू, बोलो है कि नहीं है। और इसका A one B one C one कितना बन रहा है, इसका A one B one six बन रहा है six minus two minus four, तो सिक्स माइनस टू और माइनस फोर। चलो इनका देखते हैं, डिवाइड करते हैं। So three upon six equal to minus one upon minus two equal to minus two upon minus four. Cancel cancel, two से कैंसिल, माइनस फोर है, ये भी कैंसिल, वन अपॉन टू आ गया और ये भी वन अपॉन टू आ गया। तो कंडीशन सेटिस्फाई हो रही है, A one upon A two equal to B one upon B two equal to C one upon C two. मतलब सेगमेंट ए बी जो है वो बी सी के क्या है, पैरेलल है। अब भैया ए बी और बी सी अलग अलग तो हो नहीं सकते क्योंकि बी पॉइंट क्या है, कॉमन है, तो दोनों को मर्ज होना पड़ेगा। इसका मतलब ये देखो लिखा है, परंतु बी ए बी और बी सी का कौन सा बिंदु है, उभयनिष्ठ बिंदु है, अतः ए बी सी कैसे होंगे, संरेखीय सदिश होंगे। ए बी सी जो आपके मिलेंगे संरेखीय सदिश होंगे। ओके चलिए अगला क्वेश्चन तो ये खुद से कर लीजिएगा। ए बी सी डी इस तरीके से है तो सिद्ध करिए कि C D equal to two by three A B. तो सी डी बनाना, ए बी बनाना और टू बाई थ्री कॉमन ले लोगे तो C D equal to two by three A B बन जाएगा। सिंपल टाइम पास प्रैक्टिस वाला क्वेश्चन है, कुछ भी नहीं इसमें नया जैसा। ओके अब देखो ये थोड़ा सा क्वेश्चन है, कह रहा है यदि ए बी सी का केंद्रक जी हो तो सिद्ध करो। सबसे पहले आपको केंद्रक के निर्देशांक मानने पड़ेंगे और केंद्रक के निर्देशांक पता करने के लिए आपको ए बी सी के निर्देशांक पता करने मानने पड़ेंगे। तो मान लो ये त्रिभुज ए बी सी है, इस त्रिभुज ए बी सी के ए के निर्देशांक मूल बिंदु के सापेक्ष, मूल बिंदु के सापेक्ष निर्देशांक को क्या बोलते हैं, स्थिति सदिश। तो मान लो ए का स्थिति सदिश ए है, बी का स्थिति सदिश बी है और सी का स्थिति सदिश सी है, तो सबको केंद्रक का निर्देशांक पता होना चाहिए। केंद्रक का स्थिति सदिश क्या होता है, A plus B plus C upon three. ये केंद्रक का स्थिति सदिश होता है, इसको जी बोलते हैं। तो जी का स्थिति सदिश कितना हुआ, A plus B plus C upon three. अब आपको बोला गया है G A plus G B plus G C, तो आपको मैंने पढ़ाया है कि किस अगर ए बी होता है, ए बी सदिश बराबर होता है ओ बी, बी का स्थिति सदिश माइनस ए का स्थिति सदिश, होता है कि नहीं होता है। तो देखिए जी ए का मतलब ए का स्थिति सदिश माइनस जी का सदिश, और फिर जी बी है मतलब बी का सदिश माइनस जी का, फिर सी का माइनस जी का, यस और नो। अब इसको थ्री ए कर लीजिए, ये थ्री बी कर लीजिए, ये थ्री सी कर लेंगे तो थ्री ए माइनस ये थ्री ए हो गया, ये थ्री बी हो गया, थ्री सी हो गया, और three A three B three C में देखो ए तीन बार है, इधर बी तीन बार है, इधर सी तीन बार है, तो माइनस होके बोलो क्या आएगा, जीरो आएगा। आ गई बात समझ में ना। बाकी इसको प्रैक्टिस के फॉर्म में करिए, इजी क्वेश्चन आपसे ज़रूर बनेगा।
चलिए अगला क्वेश्चन देखिए, अगला क्वेश्चन कह रहा है कि सदिशों का प्रयोग करते हुए सिद्ध कीजिए कि त्रिभुज की मध्यिकाएँ संगामी होती हैं। ओके, आपको शो करना है कि त्रिभुज की मध्यिकाएँ संगामी होती हैं। भाई कैसे शो करोगे कि मध्यिकाएँ संगामी होती हैं? एक बिंदु, एक बिंदु जो है आपको एक बिंदु जो है जिस अनुपात में विभाजित करेगा वो दूसरी माध्यिका को भी उसी अनुपात में विभाजित करेगा। समझो ये सदिश ए है, ये बिंदु ए है, ए बिंदु का स्थिति सदिश कितना है आपके पास? सदिश ए। क्यों है? क्योंकि भैया मूल बिंदु के सापेक्ष में ओ ए का सदिश आपने मान लिया क्या? सदिश ए। इसी तरीके से बी का सदिश क्या मान लिया? बी। और सी का सदिश क्या मान लिया? सी। आपको मूल बिंदु दिखाना नहीं है, बस मान लेना है ये। बहुत बढ़िया। अब इसके बाद देखो, क्योंकि आपको माध्यिका बनानी है तो ये माध्यिका क्या होती है? सामने वाले बिंदु के मध्य बिंदु से मिलाती है। तो डी सदिश कितना होगा? आपने पढ़ा है ना, डी सदिश इसका मध्य बिंदु होता है, तो B और सी का आधा कितना हो गया?
Yes sir.
B plus C by two, B plus C by two.
Two.
अब देखो माध्यिका का रूल होता है, माध्यिका का रूल होता है कि जो इसमें बैठा हुआ केंद्रक होता है, केंद्रक, ये केंद्रक जो होता है वो माध्यिका को दो अनुपाते एक में बांटता है। कितने में बांटता है?
दो
दो अनुपाते एक में। तो अब दो अनुपाते एक का सहारा इस्तेमाल करके जी के निर्देशांक ज्ञात कर लो। तो जी के निर्देशांक बड़े आसानी से आपके ज्ञात हो जाएँगे। कैसे ज्ञात हो जाएँगे? देखो जी के निर्देशांक आपको ज्ञात करना है, ये दो है, ये एक है और नीचे ये बिंदु दिया है और ये बिंदु दिया है। तो जी के निर्देशांक में निकाल लेता हूँ ओ जी के निर्देशांक। ओके, क्या लगेगा? खंड सूत्र जानते हो ना, M one X two plus M two X one, तो हाँ upon M one plus M two, तो दो गुणे vector B plus C, B plus C upon two, ये निकल गया, प्लस एक गुणे ए अपॉन दो प्लस एक कितना हो गया?
X one upon M.
थ्री।
सर क्या हो गया थोड़ा
एम वन, अरे एम वन है, M one का मल्टीप्लाई किसके साथ होगा?
yes sir.
इसके साथ, और वन का मल्टीप्लाई किसके साथ होगा?
Yes
ए के साथ।
yes sir.
ऊपर वाले भाग का नीचे वाला सदिश और नीचे वाला भाग ऊपर वाले सदिश upon M one plus M two, ये सो नो।
Yes sir.
To से टू कैंसिल हो गया, बोलो सदिश कितना आ गया? A plus B plus C upon कितना?
Three.
Three. Yes, ये सदिश आ चुका है। अब ये सदिश आ गया है, मतलब ये बिंदु यहाँ पे मिल रहा है, ठीक है। अब हम देखते हैं कि क्या ये वाला बिंदु सी एफ पे भी बैठा है। तो सी एफ के लिए अगेन जो होता है, माध्यिका जो होती है, माध्यिका बीई को दो अनुपाते एक में विभाजित करने वाले बिंदु के निर्देशांक, जो बीई है, ये देखो, ये जो माध्यिका जा रही है बीई, एक सेकेंड, बड़ी फ़ाइल, हाँ, ये जो माध्यिका बी ई जा रही है, अब हम इसमें दो अनुपात एक में विभाजित करने वाले बिंदु के निर्देशांक निकालते हैं। तो माध्यिका बी ई के लिए हमने यही हल किया, तो देखो यही चीज़ आ गई, आ गई। ये लास्ट में माध्यिका सी ई सी एफ के लिए भी हल किया तो सी एफ के लिए भी यही आ गई। मतलब तीनों माध्यिकाओं में बिंदु एक ही मिल रहा है, इसका मतलब वो तीनों माध्यिकाएं क्या हैं, संगामी है। क्या है, संगामी है, एक ही बिंदु से जा रही हैं और उस बिंदु के निर्देशांक क्या है, A plus B plus C by three, जिसको हम केंद्रक बोलते हैं, जिसको हम क्या बोलते हैं, केंद्रक।
संगम A plus B plus
क्लियर। चलिए अगला क्वेश्चन देखिए। एक सदिश O P O X, O X मतलब एक्स अक्ष। अब एक्स अक्ष के साथ बनाए गए कोण को क्या बोलते हैं, vector की दिक् कोज्या। आप जानते होंगे, आपके पास कोई रेखा है ओ से लेके पी, तो वो एक्स अक्ष के साथ कोई कोण बनाती है। एक्स अक्ष है, एक्स अक्ष के साथ बनाया गया एंगल कितना होता है, अल्फा, और एक्स अक्ष के साथ बनाए गए कोण का अल्फा ये कहलाएगा कॉस अल्फा, और वाई अक्ष के साथ बनाए गए कोण का बीटा होता है, उसे हम कोण को क्या बोलेंगे, कॉस बीटा। और तीसरा जेड अक्ष के साथ का कोण कहता है कॉस गामा। तो कॉस अल्फा होता है एल, ये होता है एम और ये होता है एन। ओके, तो लिखा हुआ है एक सदिश ओ पी एक्स अक्ष के साथ इतना, मतलब भाई साहब एल बराबर निकालने के लिए कॉस अल्फा होगा, एम बराबर कॉस बीटा यानी कॉस सिक्सटी, और कह रहा ओ जेड के साथ बनाए गए कोण को ज्ञात करो। तो भाई थ्री डी का क्वेश्चन है, vector में दे दिया है, ओ एल पता चल गया, एम पता चल गया, एन लापता है, और आपको प्रॉपर्टी होती है L square plus M square plus N square equal to कितना, वन। होती कि नहीं होती है?
yes
okay, और वैसे भी देख लो, अगर सदिश की फॉर्म में देखोगे तो मैंने आपको बताया था कि इकाई सदिश के कोने होते हैं एल एम एन। क्या होते हैं?
L M
L M N, मतलब ये इकाई सदिश है, मतलब ये मॉड ए है, और मॉड ए का जो परिमाण आएगा वो कितना होगा, वन होगा। ए कैप का परिमाण कितना होगा, one होगा।
one
तो इसका परिमाण वन के इक्वल कर दीजिए, आपके पास में आंसर आ जाएगा। ओके, इसका परिमाण वन के इक्वल कर दीजिए, या बेस्ट तरीका है L square plus M square plus N square की वैल्यू किसके इक्वल, one के इक्वल करके आप जो वैल्यू फाइंड करनी है आपको वो वैल्यू आप फाइंड कर लीजिए, ठीक है ना।
one
ओके, क्या पूछा गया था इसमें, आ, ये कौन सा क्वेश्चन आ गया यार, साथ बनाया गया कोण फाइंड करना है ना, ये कहीं और चला गया, कोण तो ये फाइंड कर ही नहीं रहा है। वेट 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 वेट, दो सौ अड़तीस पेज नंबर है ना ये, और ये कौन सा पेज नंबर है, ओके एक मिनट आने दो भाई, 236 मतलब 237 पेज नंबर तो इसने गायब कर दिया, तभी तो वो क्वेश्चन एकदम से चेंज हो गया, यूनिट vector के कंसेप्ट पे ले गया क्वेश्चन को। तो ये 236 नंबर पेज इसमें लापता हो गया भाई, इस वजह से ऐसा हो गया है। लो 238 के बाद अच्छा उस तरफ होगा, हम सीन को बड़ा करके देख रहे हैं भाई, क्योंकि दो पेजेस है ना एक तरफ में।
दो सौ चौंतीस के बाद 235 है, इसके बाद 236 है और दो सौ सैंतीस, दो सौ अड़तीस लापता कर दिया इसने, दो सौ सैंतीस लापता है। चलो कोई बात नहीं, तो हमने अपने तरीके से बता दिया आपको। बेस्ट तरीका जो मैंने आपको बताया है, L square plus M square plus N square equal to one कर लीजिए। ओके, इसमें ज़्यादा आपको कुछ नहीं करना है, L square plus M square plus N square equal to one करके क्या करोगे, cos square alpha plus cos square beta plus cos square gamma equal to one करके आप आंसर निकाल लो। कर लोगे ना?
Yes sir.
चलिए, तो यहाँ पर इतना करने के बाद अब बताइए आपका कोई विशेष क्वेश्चन डाउट हो तो प्लीज़ बताइए। कोई अगर क्वेश्चन आपको डाउट है नंबर के साथ। ये देखो भाई, षटफलक जो आज मैंने आपको पढ़ाया, समांतर षटफलक का आयतन जिसकी तीन कोरे दी गई है, मतलब ए दिया गया है, बी दिया गया है, सी दिया गया है, तो मैंने बताया था इसका आयतन क्या होता है, ए बी सी। ओके, समांतर षटफलक का आयतन एक नहीं नहीं A cross B cross C नहीं है, ये बॉक्स ए बी सी है। A cross B cross C तो सदिश त्रिक गुणन हो जाएगा, ये अदिश त्रिक गुणन है। ओके, यदि इसको देखोगे खोलोगे तो ये आएगा A dot B cross C. अगर बोलना ही है तो इसे भैया A dot B cross C बोलो आप। तो इसको सॉल्व करने का तरीका हालाँकि बहुत ईजी है, सीधे सीधे लेके सॉल्व कर दो। आंसर कितना आ गया, चार इकाई। कितना आ गया, चार इकाई। डन। चलो ये हो गया समांतर षटफलक का आयतन, इस तरीके से निकालना है। अगला देखिए, अगला क्वेश्चन, हाँ ये क्वेश्चन बहुत पॉपुलर है भाई, ये क्वेश्चन बहुत ही ज़्यादा पॉपुलर है। कह रहा लैम्डा का मान ज्ञात कीजिए जबकि तीन सदिश ये ये और ये। देखो भाई तीन सदिश दी गई हैं, ये ये ये, और तीनों अगर समतलीय हैं तो मैंने बताया था अगर समतलीय होंगी तो तीनों का बॉक्स प्रोडक्ट कितना आएगा, जीरो आएगा। तो बस बॉक्स प्रोडक्ट जीरो के इक्वल कर दो और ये लैम्डा का मान। So this question is very important, ये बार बार एग्जाम में आता है। अगला देखिए लैम्डा का मान फिर से वही समतलीय समतलीय। ओके, अगला क्वेश्चन, यदि दो सदिशों के बीच में कोण थीटा है, तो ये तो मैंने करा रखा है आपको, और मैं कहूँगा इसकी प्रैक्टिस खुद करिए आप एक बार, ना बने तो मुझसे आप पूछिएगा। चलिए तो इतनी अ, अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। हाँ देखिए अगला सदिश क्या है, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन, दो सदिश इतने और इतने पर प्रत्येक पर लंब मात्रक सदिश, मतलब आपको एन कैप निकालना। मैंने एन कैप का फॉर्मूला बताया था, सदिश A cross B upon mod of A cross B. Okay, तो क्या करोगे, पहले सदिश ए क्रॉस बी निकालोगे, फिर उसमें mod of A cross B का भाग दे दोगे तो आपके पास में आंसर आ जाएगा। सदिश ए क्रॉस बी में आपने mod of A cross B का भाग दे दिया, आपके पास आंसर आ गया। ठीक है, तो अब समय है पूरे क्वेश्चंस आपको लगाने का। आप पूरे क्वेश्चंस लगाइए और जहां पर प्रॉब्लम हो आप पूछिए। ये देखिए बल है, कह रहा दो बल P और Q एक कण पे लगते हैं और कण को घसीटते हैं यहाँ से लेके यहाँ तक। तो पहले भैया दोनों बलों का परिणामी निकाल लो, P और Q को ऐड कर दो।
ये देखो, दोनों बलों को पी और क्यू को ऐड कर दिया गया है। ये देखिए, दोनों बल जुड़ गए तो नया बल आ गया। अब विस्थापन कहाँ से? यहाँ से लेके यहाँ तक। तो विस्थापन निकालो। विस्थापन क्या होता है? अंतिम माइनस प्रारंभिक। पाँच माइनस एक करके आपके पास विस्थापन आ जाएगा। और बल फिजिक्स वालों जानते होंगे, बल बराबर कार्य बराबर बल गुणे विस्थापन का डॉट प्रोडक्ट होता है। तो वैसे अपन कर लेंगे, ठीक है ना। बस क्वेश्चंस भरे हुए हैं और आपको लगाना है A minus B B minus C C minus A इसको ओपन करना है, आराम आराम से सॉल्व करते जाना है। इसकी वैल्यू ज़ीरो आएगी। समांतर चतुर्भुज का क्षेत्रफल मैंने आपको बता रखा है, क्या होता है? Directly mod of A cross B mod of A cross B हुआ करता है समांतर चतुर्भुज का क्षेत्रफल, तो उसको लगा दीजिए। तो चलिए जल्दी से पहला आपका टास्क है कि पूरा का पूरा vector आपको ख़त्म करना है और जो प्रॉब्लम आए उसको मुझसे आपको पूछना है। पहले गोला लगाइए इकट्ठा बीस श्योर की एक एक क्वेश्चन आप इसका कंप्लीट कर ले, ठीक है ना। हम्म, ये देखिए, ये भी बल वाला ही क्वेश्चन है, विस्थापन दिया गया है, बल दिया गया है, तो ये भी आप आराम से कर लोगे, कोई दिक्कत आपको नहीं आने वाली है, अग, है ना। इन क्वेश्चंस के लिए क्या करना पड़ेगा आपको, इन क्वेश्चंस को आपको आराम से बैठ करके ओपन कर करके एक एक करके ओपन करना है, फिर इसके बाद आपको सॉल्व करना है। तो इसके लिए पहले आपको खुद से सॉल्व करने की ज़रूरत है, फिर मैं आपकी मदद कर पाऊँगा। Okay, so that's it for today. So चलिए स्टार्ट करते हैं vector की practice. Thank you so much for being with Lokesh sir unlimited study zone. जय हिंद, जय भारत।